आपने को पता है मैं लिखता हूँ we know that we know that कुन सा फार्मुला है अपने को पता साइन वाला फार्मुला याने 1-cos of a equal to 2 sin square a by 2 बराबर है एक फॉर्म में लिखा वो ठीटा के फॉर्म में था तो इसमें देखो अपन ने अभी तक देखा है sign rule देखा है cosine rule देखा है और projection rule देखा है ठीक है तो वो तीनों यूज़ करके इसमें क्या यूज़ होंगा cos यहाँ तो cosine rule यूज़ होंगा तो cosine rule of angle a क्या बोलता है यह यह रहता है minus a square लिख दिया यह आया तो minus a square तो इसके सामने क्या आता है plus b square plus c square आता है remaining जो side है b square plus c square यह आती है और divination में रहता है twice b और c आता है यह धान में रखना है आपको cosine rule of a ठीक है equal to यह 2 sine square a by 2 as it is रहेंगा समझे यह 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 आता है उसके बाद इसकी cross multiplication करो इसका LCM आयेंगा twice b c as it is रहेंगा twice b c से इसको multiply करो क्या मिलेंगा twice b c मिलेंगा minus से हरे टम को multiply करो minus b square इसको minus से multiply करेंगे तो minus c square आयेंगा इसको minus से multiply करेंगे तो minus minus plus हो जाएंगा प्लस a square होंगा equal to 2 sin square a by 2 आएंगा समझे यहां से यहां तक उसके बाद देखो यह positive quantity है तो मैं सामने लिखता हूँ a square लिखा ठीक है बचे हुए जो तिनो quantity है ठीक है इसमें से मैं minus sign common निकलता हूँ इसमें से minus sign common निकला तो क्या रहेंगा अपना b square रहेंगा इसमें से minus sign common निकलोत क्या रहेंगा अपने पास plus c square रहेंगा इसमें से minus sign common निकलोत क्या मिलेंगा minus twice bc आएंगा ठीक है डिवाइडिशन में क्या आने वाला है twice bc आने वाला है equal to twice sin square a by 2 होता है हो ऐसे यहाँ पर a square ऐसे की ऐसे लिख दिया आप लोग सोचेंगे तो यह हो गया b square plus c square minus twice bc है तो यह b minus c का whole square हो गया तो minus of b minus c का whole square लिखता हूँ denominator में क्या रहेंगा twice bc आज इज रहेंगा equal to twice sin square a by 2 हो गया समझे क्या है यहां से यहां तक उसके बाद इसके इसको omit करता हूँ यह आपको धान में रखना है अभी और बहुत बार आपन दे चुके टिग्नामेंटिक फार्मुले में तो देखो इदर ठीक है इसको क्या करेंगे अभी यह a square लेंगे इसको capital a square लेंगे और इसको क्या लेंगे b square लेंगे तो a square minus b square के a square minus b square के factor क्या होते है a minus b और a plus b होता है तो a plus b लिखेंगे और a minus b लिखेंगे ठीक है उसके बाद a plus b लिखना है यह पहला फैक्टर हो गया ठीक है दूसरा फैक्टर क्या है a plus b minus c है ठीक है a minus b और a plus b दोनों फैक्टर लिखे उसके बाद डिवाइडिशन में क्या है twice bc है इस साइड में twice sin square a by 2 है बराबर यहां तक उसके बाद यहां पर minus c multiply करो a minus c मिलेंगा ठीक है इसको simplify करो यहां पर क्यांबलेंगा a बाद में plus b और यह minus c मिलेंगा डिवाइडिशन में twice bc as it is रहेंगा equal to 2 sin square a by 2 है बराबर है अपने पास एक result जान में रखना है कौनसा result a plus b plus c equal to क्या आता है twice this आता है तो हर एक ब्रैकेट में यह भी ब्रैकेट में a b ब्रैकेट में दोनों ब्र ठीक है क्योंकि यह given है इसकी value क्या है twice as given है तो देखो यहां पर a लिख दिया plus वाली value दूसरी plus वाली कुंसी है plus c है यह plus c यहां पर लिखता हूँ b है क्या plus b है क्या नहीं है तो plus b मैंने यहां पर adjust किया इस plus b को cancel किया इस minus b से और यह minus b बचा हुआ है तो यह minus b as it is लिख बात में plus c लिख दिया अपने को a plus b plus c चाहिए plus b यहाँ पर मैंने plus plus PP को reduces किया minus b से मांच यह मांच बिए यह मानच बी यह लिगक दिया यह हे पहला ब्रैकेट डुसरा ब्रैकेट आप performer सोचते हो a plus b plus plus c चया नहीं तो plus c adjust किया plus c को cancel क्या मैंनस c से और यह minus c बचा हुआ है तो यह minus c as it is लिग दिया, dividation में वही रहेंगा, twice bc equal to 2 sin square a by 2 as it is रहेंगा, ठीक है, तो अभी देखो, अभी क्या होंगी, अपने को जो given result है, उसको utilization करना है इसकी value अपने पास given है क्या है, twice s given है, ठीक है यह twice s लिगा, minus minus b, minus b, minus 2b होंगा, बराबर है उसके बाद, यह पहला bracket हो गया दूसरे bracket के तरफ जाओ, इसकी value twice s given है, और यह twice c लिख दिया, अपन twice bc equal to 2 sin square a by 2 लिखा, ठीक है उसके बाद देखो, इसमें से common क्या निकलेंगा, 2 common निकलेंगा 2 common निकलेंगे बाद, yes minus b लिखा, इसमें से भी 2 common निकलता है 2, yes minus c आएंगा अपन, twice bc आएंगा, equal to 2 sin square a by 2 ठीक है, सिर्फ एक मिंट के लिए इदर जान दो बस आगया result, ठीक है यह 2, 2, cancel हो जाएंगा वैसे, यह 2, इस side का और इस side का 2, cancel हो जाएंगा ठीक है, तो अपने पास क्या मिल रहा sin square a by 2 equal to, क्या है यह आपे yes minus b है और yes minus c है अपन bc मिल रहा बरबर है, अब यह square हटा ना है square हटाने के बाद क्या मिलने वाला है square हटाने के बाद किससे square हटा है square root से, square root लेलो square root लेलो, square root रो, square cancel हो जाएंगा तो क्या मिलने गा, sin a by 2 और इसका square root आ जाएंगा तो अपना result यह प्रूव हो गया ठीक है तो यहाँ पे sin a by 2 sin a by 2 equal to under root of yes minus b, yes minus c upon bc तो यह हो गया half angle का sin root यह बहुत important formula है आप लोगों को यह ध्यान में रखना है sin a by 2 equal to under root of yes minus b यह आया तो यह नहीं आएंगा इसमें, yes minus b आएंगा yes minus c आएंगा upon b over c intangle abc if a plus b plus c यह side of the triangle उसका sum equal to twice yes रहेंगा then cos a by 2 cos का half angle ठीक है, equal to यहाँ पे क्या देखना है वहाँ पे bc था dividation में यहाँ पे bc है dividation में ठीक है, वहाँ पे क्या था yes minus b था, yes minus c था तो वहाँ पे यह नहीं आता है यहाँ पे yes into yes minus a आता है तो यह आया तो yes minus a आएंगा yes into yes minus a आएंगा और dividation में bc रहेंगा sin rule में भी dividation में bc था और यह आपे भी cosine rule में dividation में क्या है BC है तो इसका result true करना है तो इसका result true करने के लिए अपने पास यह formula है ठीक है 1 plus cos of theta याने a लिख दिया equal to 2 cos square a by 2 यह formula है अपने पास ठीक है इसके पहले मैंने बताये था तो अपने को यही formula यूज़ करके half angle of cosine rule computer करना है ठीक है और इसके पहले 1 minus cos यह लिखा था to half angle of sine rule computer किया था तो इसके माइनस था इसके इसमे plus आए less रा तो sine आता है plus रा तो cos आता है इतना जान में रखना है ठीक है तो यहन पर 1 plus cos cos rule of angle a क्या था cosine rule of angle a b square plus c square minus a square upon twice bc था equal to 2 cos square a by 2 as it is रहेंगा ठीक है उसके बाद क्या किया था LCM लिया था तो LCM क्या था twice bc था twice bc से इसको multiply करो यह twice bc हो गया ठीक है plus से हरेक्टरम को multiply करो थो plus b square होंगा plus c square होंगा minus a square होंगा equal to twice cos square a by 2 ठीक है यह और और वो sign rule और cosine rule same to same ही है ठीक है तो इस पे वैसी adjustment करना है तो देखो यहाँ पे यहाँ प्लस वाले पहले लिखते हैं प्लस वाले कुनसे हैं यह तीनों term plus वाले हैं ठीक है इसको मैं लिख सकता हो b square plus c square plus twice bc लिखा देखो b square लिखा plus c square लिखा और यह twice bc लिखा निगेटिव term वाले कुनसी है तो minus a square लिख दिया ठीक है इसको एक bracket में डालता हो क्यों bracket में डाला यह किसका whole square है b plus c का whole square है इसलिए bracket में डाला ठीक है यह division में क्या है twice bc है equal to twice cos square a by 2 है उसके बाद क्या होंगा यह जो है bracket यह b plus c का whole square होता है ठीक है और यह minus a square होता है अपोन में twice bc होता है equal to twice cos square a by 2 होता है समझे अभी देखो यहाँ पी क्या करेंगे इसको a square लेंगे और इसको क्या लेंगे b square लेंगे a square minus और यह b square a square minus b square का फर्मूला क्या है अपने पास a minus b और यह plus b ठीक है इसके factor मिलेंगे a minus b मिलेंगा और दूसरा क्या मिलता है a plus b मिलता है तो पहला factor देखो क्या आएंगा minus वाला लेते हैं तो b plus c minus a पहला factor a minus b लिखा ठीक है दूसरा factor क्या है a plus b आएंगा तो a की value b plus c plus a आएंगा ठीक है और डिवाडेशन में twice b c है बराबर है equal to two cos square two cos square a by two ठीक है उसके बाद अपने को क्या करना है यह जो result है given result इसका use करना है a plus b plus c की term लाना है है क्या यहां पर नहीं है तो मैं यह लिखा उसके बाद मैं plus b लिखा plus c लिखा एक खिरा की term plus a था उसको cancel किया minus a से plus a किसे cancel हूंगा minus a से और बचिवी term को उसी है minus a है तो यहां पर लिख डाली ठीक है उसके बाद देखो यहां पर क्या है a plus b plus c अल्रेडी आ गया a plus b plus c अल्रेडी आ गया अपने पास तो यहां पर twice b c divided में twice b c है twice cos square a by two लिख दिया ठीक है इसके बाद आप लोग बता सकते हो बहुत ही सी है देखो a plus b plus c equal to twice yes होता है minus a और minus a minus twice a हो गया ठीक है इसकी value क्या होती है yes होती है अपन twice b c होता है equal to twice cos square a by two बराबर लिखा ठीक है नहीं एक गल्ती होगी क्योंकि a plus b plus c की value क्या है twice yes है तो यहापे twice yes करना है point to yes करना है ठीक है तो अभी इसमें से two common निकालो two common निकाले बाद yes minus यह आता है ठीक है और यहापे क्या है twice yes है upon twice bc है twice cos square a by 2 है बराबर है इसके बाद आपके हाथ में result है बस cancel करें के जोरो तो तो cancel कर दिया यह 2 और यह 2 cancel कर दिया तो अपने पास क्या आता है cos square a by 2 आता है equal to यहापे yes into yes minus a upon bc आता है ठीक है तो cos a by 2 ही लाना है square पो cancel करना है तो दोनों side से square root ले लो ठीक है तो square root लेने के पाद यहापे क्या मिलेंगा cos a by 2 equal to under root of yes yes minus a upon bc तो यह अपना second rule proof हो गया कौनसा cos a by 2 equal to under root of yes yes minus a यह पूरा under root है yes minus a upon bc ठीक है यह second rule हो गया अब थर्ड rule के तरफ चलते हैं दो रूल पढ़ चुके अपन sin a by 2 और cos a by 2 जैसे यह आ गया तो yes into yes minus a ठीक है बचे भी भेलो yes minus b और yes minus c लिख डाले इसको फ्रूब करना है तो सबसे पहले मैं left hand side लेता हूँ ठीक है इसकी left hand side क्या है tan a by 2 है बरबर है tan a by 2 है तो tan यहने क्या होता है tan theta यहने sin theta upon cos theta होता है तो इसको मैं लिख सकता हूँ tan a by 2 upon cos sorry यहाँ पर sin a by 2 sin a by 2 upon cos a by 2 लिखा tan a by 2 यहने क्या होँगा sin a by 2 upon cos a by 2 sin a by 2 का पहला result है अपने पास क्या था पहला result under top यहाँ पर a आया तो yes minus b था yes minus c था upon bc था बरबर है यह पहला result हो गया sin a by 2 का उसके बाद cos a by 2 का cos a by 2 का यह भी under root था denominator यहाँ भी bc था और यहाँ भी क्या रहेंगा bc रहेंगा ठीक है numerator में yes into yes minus a यह आया था बरबर है सिर्फ simplification करने की जोरू रहे था देखो इसके सामने में simplification करता हूँ यहाँ पर under root of yes minus b लिखा और yes minus c लिखा अपन में under root of bc लिखा ठीक है इसके भी under root separate कर दो denominator में क्या है यहाँ पर yes yes minus a है अपन under root of bc है under root bc under root bc cancel और remaining आपका result ही है तो इसको मैं लिख लेता हूँ यह पूरा under root यह बचा हुआ है पहला result है और यहाँ पर भी बचा हुए a term है तो this divided by this लिख दो ठीक है तो मैं लिख रहा हूँ under root of yes minus b और yes minus c upon under root of yes into yes minus a दोनों के under root एक जगा पर कर लो this is equal to under root of क्या रहेंगा yes minus b रहेंगा और yes minus c रहेंगा upon yes yes minus a आएंगा तो यह आपका third result हो गया ठीक है तो पहला result sin a by 2 sin a by 2 का यह जहान में रखना है ठीक है cos a by 2 का यह दूसरा result ज्यान में रखना है मैं यही पर बता रहो तीसरा result है tan a by 2 का है तो tan a by 2 में क्या होने वाला है इसका denominator और इसका denominator cancel होने के बाद इसका numerator बज़ता है और इसका भी numerator बज़ता है तो वह यहाँ पर आता है तो आपको तीनों rule ध्यान में रहने चाहिए कौनसा sin a by 2 cos a by 2 और tan a by 2 वहाँ आने ग्यान में क्योंके यहाँ वखना है जो दो और वाद और प्सको टो betजिए रेता है के वुट एंए